दोस्तों आज बात करते हैं बहुत ही जबरदस्त शेयर की जो बहुत चर्चा में है और इस शेयर को चर्चा में लाने की कुछ खास वजह भी है। पूरा डिटेल एनालिसिस करेंगे इस वीडियो के अंदर में, तो प्लीज वीडियो को पूरा देखिएगा, आधा स्किप करने की जरूरत नहीं है। हम टेक्निकल्स डिस्कस करेंगे, फंडामेंटल्स डिस्कस करेंगे और कोशिश करेंगे इस स्टॉक के लेवल्स निकालने की, सपोर्ट निकालने की, क्या इस स्टॉक में अभी भी किसी लेवल पे एंट्री बन सकती है। किसी भी तरह की बाइंग सेलिंग एडवाइस बिल्कुल भी नहीं है। जो करेंगे लाइव करेंगे, स्टडी करेंगे, आपके साथ करेंगे, चार्ट से पूछेंगे, टीटीसी से पूछेंगे, डेटा पॉइंट्स देखने की कोशिश करेंगे कि, कि क्या वाकई जियो फाइनेंशियल्स में डिलीवरी उठ रही है, क्या कोई माल उठा रहा है क्या। चार्ट को देखने की कोशिश करें तो बड़ा कमाल का चार्ट है। एक दिन की रिटर्न जो देखने की कोशिश करें, फ्राइडे को ये शेयर दस परसेंट बढ़ा। आज वीडियो शूट कर रहा हूँ, सैटरडे का दिन है, बिल्कुल मार्केट बंद है, हो सकता है मंडे को शेयर बढ़े, हो सकता है मंडे को शेयर गिरे, कुछ पता नहीं है। पर किसी भी तरह की टिप मत समझिए, तो प्लीज कमेंट सेक्शन में ये कमेंट मत करना यार बढ़ने से पहले क्यों नहीं बताया। भैया मैं भगवान नहीं हूँ, मेरे सामने इतने सारे शेयर्स नहीं आते, पांच हज़ार से ज़्यादा कंपनी लिस्टेड है। जो शेयर मेरे रडार में आते हैं, जो मुझे पसंद में आता है या जिसमें हलचल चल रही होती है, वो स्टॉक को स्टडी करके लेकर आना मेरी जिम्मेदारी बनती है। पसंद करना या ना पसंद करना वो आपका फीडबैक है, वो देके जरूर जाएगा। कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिए, पसंद आ रहा है तो एक लाइक प्रेस कर दीजिए, बाद में भूल ना जाए, राइट। तो यहाँ पे बात करेंगे कि एक दिन की जो रिटर्न है दस परसेंट के आसपास की है, पिछले पांच दिन की रिटर्न इस स्टॉक ने इक्कीस परसेंट की दी है। एक महीने की रिटर्न थर्टी नाइन परसेंट के आसपास की रिटर्न है, छह महीने की रिटर्न छप्पन परसेंट के आसपास है। मतलब ये शेयर कहां से कहां चला गया। देखिए बुर्ज खलीफा मूवमेंट है, क्या इसको अभी भी बाई किया जा सकता है? बट क्या आपको ये मालूम है कि जियो फाइनेंशियल्स है क्या एग्जैक्टली? इसका एनबीएफसी का दर्जा है। एनबीएफसी होते हैं नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज, मतलब बैंकिंग का लाइसेंस जिनके पास नहीं है बट फाइनेंशियल काम कर सकते हैं देसी भाषा में, लेमन टर्म्स में। ज्यादा टेक्निकल्स की बातें नहीं करूंगा ताकि कॉमन आदमी को भी समझ में आ सके। अगर दसवीं फेल बंदा भी मेरी वीडियो देखे तो उसको समझ में आना चाहिए कि एनबीएफसी होती क्या है। नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी जो बैंक का लाइसेंस नहीं है बट फिर भी फाइनेंसिंग का काम कर सकती है, उसको आरबीआई से एनबीएफसी का दर्जा प्राप्त है। तो यहाँ पे कंपनी बहुत ही रिसेंटली डीमर्ज हुई है रिलायंस इंडस्ट्रीज के अंदर में, जो पेरेंट कंपनी है रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड के अंदर में से डीमर्ज हुई है और रिसेंटली ये लिस्ट हुई थी, आपको मालूम होगा रिसेंटली उसमें से निकल के लोगों को एक गिफ्ट मिला था। तो जेएफएल की अगर बात करते हैं, जेएफएल मतलब jio financial services limited, तो यहाँ पे इस कंपनी की ने एक चीज की, हालांकि आपको अगर इसके आप क्वार्टर्स पे जाने की कोशिश करेंगे तो बहुत कुछ मिलेगा नहीं, अभी आपको ये समझ में नहीं आएगा, राइट। इसके बेसिस पे हम इसका आकलन नहीं कर सकते। हम बात करते हैं कि रिलायंस जो एक बिग डैडी है जिसमें से बच्चा निकल के आया है ना, जो इसके पेरेंट है वो पेरेंट बहुत सॉलिड है, कुछ पर्पज है इसको लेके आने का। बैलेंस शीट में अगर देखें तो बहुत ही कमाल की चीज ये है कि एक लाख करोड़ के रिजर्व्स ऑलरेडी इस कंपनी के पास में एक लाख चौदह हजार करोड़ के थे, अभी सितंबर दो हज़ार तेईस का डेटा, दिसंबर का डेटा भी आना बाकी है, तो यहाँ पे एक लाख नौ हजार करोड़ के रिजर्व्स अभी हैं। तो कंपनी फाइनेंशियली बिल्कुल साउंड है, इस पर डाउट करने की जरूरत और बिल्कुल नहीं है। यहाँ पे कंपनी ऑलरेडी दो लाख करोड़ की लार्ज कैप कंपनी है, तो यहाँ भी डाउट करने की जरूरत नहीं है। भाव चल रहा है तीन सौ चौंतीस रुपए, अभी कुछ महीने पहले दो सौ ढाई सौ रुपए के आसपास का रेट था, ढाई सौ रुपए से नीचे का रेट था, जो बढ़ते बढ़ते कुछ दिनों में बड़ा जबरदस्त स्पाइक किया है, राइट। मेरा पर्पस यहाँ पे ट्रेड कराने का नहीं है, मेरा पर्पस यहाँ पे आपको सट्टा कराने का नहीं है। मेरा पर्पस है कि अगर किसी शेयर में चर्चा है, किसी में वॉल्यूम है, किसी में रुझान है, तो can we discuss that particular stock and find out कि उसमें क्या हम अभी भी बने रह सकते हैं, कोई वजह दिखाई दे। तो यहाँ पे वजह बहुत सारे मैंने टैग्स खोल के रखे, एक एक करके डिस्कस करता हूँ। सबसे पहले आप एक काम कीजिए, ये सबसे इंपॉर्टेंट टैग है, ये मेरा चैनल Real Scalper Vipul, इसको आप सब्सक्राइब कर लीजिए अगर चैनल पे नए हैं, बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, आपसे मिस ना हो, क्योंकि यहाँ पे लगातार मैं अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी से भागता नहीं हूँ। सालासर के ऊपर लगातार तीसरी वीडियो आ चुकी है। सालासर को मैं जब तक नहीं छोड़ूंगा जब तक मुझे लगेगा कि सालासर वाकई खराब कंपनी हो चुकी है। जिस दिन मुझे लगेगा कि हाँ ये खराब कंपनी हो गई है, लॉस बुक कर लूंगा और बता दूंगा हाँ लॉस बुक कर लिया है। बिल्कुल कोई भी आपको इन्वेस्टमेंट कराने का कोई मोटिवेशन नहीं है, अगर आपको लगे तो कीजिए, बट हाँ अगर मैंने किसी स्टॉक पे वीडियो बनाई और मुझे लग रहा है कि पब्लिक के फेवर में नहीं है, अगर मुझे कहना होगा आगे से आके कि भैया I am sorry, I will say sorry, don't worry, I am say I will say sorry on the public platform, मुझे कोई एतराज नहीं है, क्योंकि आपका प्यार, आपका मोटिवेशन मेरे लिए काफी है ये कहने के लिए हाँ मैं गलत हो गया। बट अभी सालासर इज स्टिल इंटैक्ट। आप इसको go and study this video. Share बाजार का काला सच कौन चला रहा है बाजार, बहुत इंटरेस्टिंग वीडियोस यहाँ पे आती है। Coming back to the Jio financials की बात करते हैं। जियो फाइनेंशियल्स में जो कमाल की चीज है वो ये देखिए, जो लोगों को लग रहा है कि एनबीएफसी तो है, एनबीएफसी है अभी एज ऑन डेट तो एनबीएफसी है, बट नवंबर 2023 में, नवंबर 2023 के अंदर में एनबीएफसी ने, मैंने गूगल करने की कोशिश की तो क्या एनबीएफसी का दर्जा चेंज हो गया है। एनबीएफसी अप्लाई कर रही है आरबीआई के पास में सीआईसी स्टेटस लेने के लिए। एनबीएफसी से सीआईसी स्टेटस वो बनाना चाहती है। सीआईसी होता क्या है? यह कोर इन्वेस्टमेंट कंपनी। मतलब अभी तक हम एनबीएफसी की बात करें, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी, अभी कोर इन्वेस्टमेंट कंपनी है। अब कोर इन्वेस्टमेंट कंपनी क्या होती है, चलो गूगल करते हैं। गूगल करने के बाद एक लिंक आपके सामने आया, किसका, फाइव पैसा, बहुत रेप्यूटेड कंपनी है ना, आपको मालूम है। तो यहाँ पे इसको पढ़ लेते हैं ताकि आपको ये ना लगे कि मेरी नॉलेज आपसे ज्यादा है। नहीं, मैं बिल्कुल आप ही की तरह से हूँ, एक कॉमन मैन, पिछले 22 साल से बाजार में हूँ, बाजार को कैसे स्टडी करता हूँ, गूगल की हेल्प लेता हूँ, जो चीज मुझे नहीं आती, जरूरी नहीं मुझे सब कुछ आता है, I am not a chartered accountant, but हाँ गूगल बहुत अच्छा ट्रेनर है, ट्रेन कीजिए, सीखिए, समझिए इसमें क्या लिखा होता है। इसमें बहुत साफ साफ है कि ऐसी कंपनी होती है कोर इन्वेस्टमेंट कंपनी को पढ़ लेते हैं ना। As per RBI guidelines, a core investment company is a type of entity which primary assets consist of investment in its group companies. अपनी ही ग्रुप कंपनी में जैसे टाटा इन्वेस्ट है, right. These investments can take the form of equity, preference shares, convertible bonds or loans from the group companies. CICs are essentially passive holding companies designed to maintain control over the group entities and are restricted from engaging in various financial activities. Financial activity वो नहीं करेंगे, पब्लिक को लोन देने का काम नहीं करेंगे, फाइनेंशियल एक्टिविटीज नहीं करेंगे, इन्वेस्टमेंट कंपनी बन जाएगी कहां पे, ग्रुप कंपनी के अंदर में। तो ये होल्डिंग कंपनी की तरह काम करेगी, जबरदस्त काम हो सकता है। ये स्टेटस जैसे ही इसको मिलेगा, इसमें एक बवाल हो जाएगा, इसमें खेल होगा। चार्ट के ऊपर चलते हैं, चार्ट क्या कहता है। चार्ट, मंथली चार्ट आपके सामने है, 1 2 3 4 5 6 7, 7 महीने का ट्रैक है। 7 महीने में जिससे लिस्टिंग हुई थी, लोगों ने इसको बेचने की कोशिश की, ट्रेडिंग रूम में हम लगातार इसको डिस्कस कर रहे थे। इसके ऊपर देखिए छोटा सा एक ब्लैक आप डॉट देख सकते हैं, ब्लैक लाइन देख सकते हैं। इसको स्टडी किया था हमने 220 के आसपास, हमने डिस्कस किया था कि इसको बॉटम में इसको लेकर रख लीजिए। मैं खुद इसमें इन्वेस्टमेंट नहीं कर पाया, ना ही मेरी कोई इसमें इन्वेस्टमेंट है। इसका बड़ा अफसोस है क्योंकि मुझे नहीं पता था इतनी जल्दी शेयर भागने वाले। बट हाँ, मेरा डेटा कह रहा था कि एनबीएफसी चलने वाला है, एनबीएफसी जुलाई तक एनबीएफसी के स्टॉक्स और साथ में फाइनेंशियल कंपनीज के स्टॉक जुलाई तक कम से कम परफॉर्म करेंगे। ये मेरा अनुमान था, मेरा एनालिसिस था। बाकी शेयर्स चल रहे हैं, ये शेयर नहीं चल रहा था और इसने बहुत अच्छा ब्रेकआउट दिया। तो तीन सौ रुपए के शेयर होते हैं वो कहीं ना कहीं जाके इस 320 से 325 से 333 रुपए की रेंज में अटक जाते हैं। अब यहाँ पे हो सकता है यहाँ पे कुछ प्रॉफिट बुकिंग आए या थोड़ी देर स्टे करे, मालूम नहीं है ना। बट यहाँ पे अगर बाय करना है, देखो बेसिकली रिलायंस की एंटिटी है, दो लाख करोड़ की एंटिटी है, तो यहाँ पे शक करने की जरूरत नहीं है ना। कंपनी के फंडामेंटल अच्छे होंगे ही होंगे। सीआईसी में स्टेटस ये शायद कंपनी को मिल जाएगा, आरबीआई से अप्रूवल जिस दिन आ गई ये शेयर और ज़्यादा भागने वाला है। ग्रुप कंपनीज में निवेश करने वाला है, तो कहीं ना कहीं पब्लिक से जुड़ा हुआ फाइनेंस नहीं करने वाली कंपनी। अभी तक इसका स्टेटस क्यों नहीं कंफर्म हो पा रहा था कि कंपनी करेगी क्या। अब कहीं ना कहीं इंटेंशन क्लियर हो रही है कि कंपनी सीआईसी के लिए अप्लाई कर रही है और ये नवंबर 2023 में किया था, हम 2024 की फरवरी में बैठे हुए हैं, तो दो तीन महीने हुए इसको अप्लाई किए हुए। हो सकता है आने वाले टाइम में इसको ये अप्रूवल मिल जाए। अप्रूवल मिला या नहीं मिला मैं गूगल करने की कोशिश करता, मुझे इसका अभी तक कोई रिजल्ट नहीं मिला। मैंने लिखा इस Jio financial CIC company now 2024 नहीं मिला, कोई स्टेटस अभी नहीं मिला, मतलब यही मिला कि इसने खाली अप्लाई किया है। तो अगर मुझे अब लेना है तो अब लेने के लिए सबसे पहले मेरे पास में टीटीसी से पूछ लेता हूँ। ये मेरी अपनी इन्वेंशन है, मेरा अपना कैलकुलेटर है, मेरा अपना टूल है जिससे मैं डिस्कशंस करने की कोशिश करता हूँ कि अब है क्या। अब यहाँ पे देखिए मैंने आपको क्या कहा था, अब यहाँ पे बहुत क्लियर है कि तीन सौ चौबीस रुपए के ऊपर जब स्टॉक निकला है तो 340, 360, 380 के लिए तो निकल रहा है। ये स्विंग टारगेट है, इसके ऊपर जाकर फिर डिस्कस करेंगे टीटीसी से, फिर कैलकुलेशंस करने की कोशिश करेंगे। स्टॉप लॉस क्या है, अब तीन सौ छह रुपए का स्टॉप लॉस है। अब 306 के नीचे आएगा तो करेक्शन होगी, दोबारा करेक्शन पे री एंटर कर सकते हैं। मेरे हिसाब से अगर ये जोन मिलता है तो ये जोन बाइंग जोन बनने वाला है, यहाँ पे एक्युमुलेशन होनी चाहिए। स्टॉक किसी भी तरह से तीन सौ तैंतीस के बाद अगर नीचे आता है तो तीन सौ रुपए के आसपास में कंसोलिडेशन होगी, फिर स्टॉक वापस बनाता हुआ ऊपर हाई लो बनाता हुआ वापस निकल सकता है। ये एक ट्रेंड रिवर्सल यहाँ पे हो सकता है। 333 के ऊपर सीधा निकला, 340 342 का लेवल एक रेजिस्टेंस का लेवल प्ले करने वाला है। उसके बाद भी ये सस्टेन करता है तो हम 342 के एसएल के साथ में हम 361 के लिए टारगेट वन और 380 के लिए टारगेट टू के लिए यहाँ भी प्ले कर सकते हैं। इसके लिए अगर 340 के आसपास रहते हैं तो स्टॉप लॉस 324 का रहने वाला है। अब आप कहेंगे स्टॉप लॉस की क्या जरूरत है भैया, ट्रेडिंग करने आए हो, स्विंग ट्रेडिंग करने आए हो तो बिना स्टॉप लॉस के काम करेंगे तो सुसाइडल है मार्केट के अंदर में, हमें नहीं पता बाजार कहां जाने वाला है। अब एक बार देखते हैं चार्ट के ऊपर में अगर डेली सपोर्ट ढूंढने की कोशिश करते हैं तो डेली सपोर्ट कैसा दिखाई देता है। डेली सपोर्ट में यहाँ पे बाजार में हमें दो तीन तरह के ब्रेकआउट दिखाई दे रहे हैं। पहला ब्रेकआउट तो ये है, देखिए पिछला हाई जो हाई था उसको क्रॉस किया, काफी कंसोलिडेशन यहाँ पे हुई है, काफी पिछले कुछ दिनों से लगातार कंसोलिडेशन थी। फाइव एट थर्टीन का ब्रेकआउट ऑलरेडी हमें यहाँ पे दो सौ पैंतालीस रुपए, देखिए ये एग्जैक्ट लेवल दो सौ पैंतालीस रुपए के आसपास का है। तो दो सौ बयालीस मैंने आपको टीटीसी पे दिखाया ना, वो एग्जैक्ट कंसोलिडेशन लेवल है। बिल्कुल मार्केट चाहे कोई भी स्टॉक हो, टीटीसी के छुए बिना, टीटीसी के लेवल्स के बिना कहीं जा नहीं सकता, ये मेरा अनुभव है, राइट। तो 240 42 के आसपास का सपोर्ट लिया, उसके बाद दो सौ सत्तर रुपए के आसपास का सपोर्ट लिया। अब यहां से बहुत अच्छे से क्लियर चलते हुए क्योंकि प्राइस मूविंग एवरेज से बहुत दूर है, करेक्शन आ सकती है। करेक्शन कहाँ तक आएगी? क्योंकि हर भाव के ऊपर बाइंग भी होगी, हर भाव पे बाइंग भी हो रही है, बाइंग लगातार हो रही है। और स्टॉक का नेचर क्या है, बड़ी बाइंग होती है थोड़ा शांत हो जाता है। अब यहाँ पे लगातार चार दिन से बड़ी बाइंग है, हो सकता है थोड़े दिन शांत हो जाए, हो सकता है थोड़े दिन शांत हो जाए, पता नहीं है। पैटर्न को देखना पड़ेगा। पैटर्न जब भी हम इसका देख रहे हैं ना, तो पुराना पैटर्न हमको यही बता रहा है कि हाँ इसके अंदर जब भी बाइंग आती है ना, जब भी बड़ी कोई बाइंग आती है, ये स्टॉक लगातार साइलेंट हो जाता है, बड़ी बाइंग आती है स्टॉक साइलेंट हो जाता है। तो यहाँ पे ऐसे स्टॉक के अंदर में, खासकर Jio Finance के अंदर में अगर आप प्लानिंग कर रहे हैं तो मेरे हिसाब से थोड़ा सा यहाँ पे शांत होने देने का वेट करना चाहिए। नहीं होता है, गाड़ी छूट जाती है, छोड़ दीजिए, फोमो में आने की जरूरत नहीं है, क्योंकि FOMO kills, fear of missing out मतलब है कि आपको शायद दोबारा स्टॉक नहीं मिलेगा। आप जंप मारेंगे 340 पे 333 के ऊपर में, हो सकता है गिर के स्टॉक 200 आ जाए, हमें नहीं पता। बाजार में एक स्टॉप लॉस हमेशा से प्लान करके रखो, बिना प्लान के आप इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते। लंबा चलना है, इन्वेस्टमेंट साइकिल पांच साल की है, दस साल की है, तो, तो कोई तकलीफ है ही नहीं, किसी भी स्टॉक में तकलीफ नहीं है जब तक आप उसको ट्रैक कर रहे हैं ना। तो यहाँ पे एक वेट कीजिए कंसोलिडेशन की, कंसोलिडेशन के आसपास इसको दोबारा ले सकते हैं। हर बार की करेक्शन इसकी होती है, एक हाई लगाता है एक करेक्शन होती है, साइडवेज हो जाता है, एक हाई लगाता है करेक्शन होती है, साइडवेज हो जाता है, एक हाई लगाता है करेक्शन लेता है, साइडवेज हो जाता है। तो हो सकता है एक हाई लगाने के बाद में यहाँ पे कुछ करेक्शन हो और इस वक्त तीन सौ रुपये से लेके दो सौ पिचासी रुपए के आसपास की रेंज में कहीं ना कहीं आपको कंसोलिडेशन करता दिखाई दे, या हो सकता है तीन सौ चौबीस से लेके तीन सौ रुपए की रेंज में कंसोलिडेशन करे, फिर कंसोलिडेशन के ब्रेकआउट का वेट कीजिएगा, फिर इसमें हम एंट्री कर सकते हैं। तो ये मेरा इसका एक स्टडी पैटर्न रहेगा। अब यहाँ खासियत क्या है, एक बार देखते हैं एनएसई की वेबसाइट पर चलते हैं। एनएसई क्या कहती है? एनएसई कहती है अगर हम डिलीवरीज की बात करते हैं Jio Finance के अंदर में, तो यहाँ पे एक बार डालते हैं जियो। हम पिछले तीन महीने के ट्रैक रिकॉर्ड को ट्रैक करने की कोशिश करते हैं, डिलीवरी पोजीशंस को। डिलीवरेबल्स की अगर बात करेंगे तो डिलीवरी क्वांटिटी बहुत जबरदस्त है, एक करोड़ तिरासी लाख, एक करोड़ तैंतीस लाख, दो करोड़ पचानवे लाख लगातार। और परसेंटेज देखिए, जितना शेयर ट्रेड हो रहा है उसमें से फिफ्टी परसेंट से ऊपर की डिलीवरी ट्रेड हो रही है, लगातार फिफ्टी परसेंट से ऊपर की डिलीवरी ट्रेड हो रही है, सेवेंटी सेवेंटी परसेंट तक डिलीवरी जा रहा है, सेवेंटी सेवेंटी परसेंट, मतलब ये एक्युमुलेशन नहीं है तो क्या है। अभी भी कल की जो है डिलीवरी परसेंटेज वाइज में बहुत कम है, बट पांच करोड़ अस्सी लाख शेयर ट्रेड हुए हैं, डिलीवर हुए हैं। इससे पहले तीन करोड़ शेयर, ढाई करोड़ शेयर, दो करोड़ शेयर, एक करोड़ पच्चीस लाख शेयर, लगातार ये डिलीवरी चल रही है और शेयर लगातार इंक्रीमेंट कर रहा है। तो कहा जाता है डिलीवरीज जब ज्यादा ज्यादा जा रही हूं, प्राइस इंक्रीज कर रहा है, इसका मतलब ये कि उसमें कंसोलिडेशन अच्छी है, एक्युमुलेशन अच्छी है, बड़े बायर उसमें पेनिट्रेट कर रहे हैं, बड़े बायर उसमें आ रहे हैं, स्मार्ट मनी उसके अंदर आ रहा है। तो क्योंकि इस कंपनी को सीआईसी स्टेटस मिलने का शायद अंदाजा क्लियर है, और मुझे पता है सरकार के साथ भी रिलायंस के रिलेशनशिप बहुत अच्छे हैं, हो सकता है आरबीआई भी इस चीज़ को समझे और आरबीआई हो सकता है आने वाले दिनों में इसको एक सीआईसी का स्टेटस दे। तो आप सोच रहे होंगे Jio Finance का आपको फोन आने वाला है कि भैया कंज्यूमर लोन ले लीजिए, आपको नहीं आएगा। ये कंपनी सीआईसी स्टेटस लेगी, कोर इन्वेस्टमेंट कंपनी बनने वाली है। और अगर ऐसा हो जाता है तो ये कंपनी बहुत ही जबरदस्त कंपनी होती है, क्योंकि अगर आपको रिलायंस ग्रुप में इन्वेस्ट करना है तो अगर आप जियो फाइनेंशियल्स के शेयर को खरीद लेते हैं तो आपका इन्वेस्टमेंट कंप्लीट रिलायंस ग्रुप की होल्डिंग कंपनीज, फेलो कंपनीज में हो सकता है। ये मेरा मानना है, मैं गलत भी हो सकता हूं, मैं सही हूं या गलत हूं प्लीज कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कीजिएगा। ये वीडियो समझ में आ रहा है तो प्लीज एक लाइक अभी भी बना दीजिए अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया है। तो यहाँ पे गेम सारा क्लियर है कि भैया टीटीसी कहता है ठीक है, सब कुछ ठीक है, तो ठीक क्या नहीं है? ठीक ये नहीं है कि जो लोग चैनल के ऊपर में रहते हैं सब के सब वीडियो देखते हैं, बट हर आदमी सब्सक्राइब नहीं कर रहा है। ये डेटा बताता है मेरा यूट्यूब का कि 33% लोगों ने सब्सक्राइब किया है, 33% लोगों ने बेल नोटिफिकेशन को ऑन किया है। आपको सब्सक्राइब करने में सिर्फ एक क्लिक लगेगा, सब्सक्राइब कीजिए, बेल नोटिफिकेशन ऑन कीजिए, क्योंकि जो डेटा आप ढूंढ रहे हैं ऑलमोस्ट वो सारा डेटा आपको इस वीडियो चैनल के ऊपर में मिलने वाला है। बहुत ही नया चैनल है गाइस, इससे पहले का जो चैनल था उस पर 88,000 सब्सक्राइबर से ग्रो नहीं करा था, नया चैनल बनाया, 3 महीने में ग्रो किया, आपके साथ में 74,000 क्रॉस हो गए हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे बहुत सारी अच्छी इंपॉर्टेंट चीजें हम कवर कर रहे हैं। H F C L, top P S U stock, UPL के ऊपर बात की, यूपीएल 485 के आसपास था, 550 के ऊपर हमने क्वेश्चन मार्क लगाया था, 505 के आसपास का ही लगा दिया था। 13 रुपए की कॉल ऑप्शन 20-22 रुपए बिकी, बहुत जबरदस्त पैसा बना। बैंक ऑफ इंडिया के ऊपर डिस्कशन किया, तो मतलब हो सकता है येस बैंक के ऊपर लगातार डिस्कशन हम कर ही रहे हैं, तो बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो लर्निंग के लिए आपको मिलने वाली हैं। चैनल पे अपना प्यार देते रहिए, मैं करता हूं किसी और वीडियो की तैयारी, तब तक आपकी है इस वीडियो को लाइक करके और शेयर कर देने की बारी। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।